हेलो स्टूडेंट्स वैलकम टू एलस एजूकेशन अनुपगड आज अपने स्टार्ट करें क्लास एट चैप्टर सैकेंड और एक्सराइज नंबर 2.2 लास्ट वीडियो में अपनोंने एक्सराइज नंबर 2.2 के 11 तक कर लिए थे आज अपने 12 नंबर कॉस्टन स्टार्ट क सकते हो या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने चैप्टर की पीडिएफ डाल दी है वहां से आप लिंक को क्लिक करके चैप्टर की पीडिएफ डाउनलोड कर सकते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं 12 नंबर क्वेस्टन क्या किया आफ 15 येर्स फ्रोम ना रवी एज विल अधिक डिस्ट भी प्रेजेंटे अरा पेलड को पाउनलोड बन्रवी जानलोड यूर्गी अर्वी मैं allegiance क्या प्रेजेंटे केया हम मत्लिक ह horns native, या बन्ister लेएज विल जाएगीडिए आका प्लेच ये याज मन्यिए फडीन उरेज या क्वेजाःगी हम उरेजाइब की तो लों क्या हो जाएंगे, equal, अगर present age को 4 से multiply कर दूं, और after 15 years जो age होगी, वो क्या हो जाएगी, equal हो जाएगी, तो मैंने क्या किया, x को इधर लेके गया, 4x minus x, यह plus का इधर गया, minus का हो गया, 4x minus x गया, कितना बजा, 3x, 3 से multiply हो रहा है, इधर आके क्या हो जाएगा, divide, 15 upon 3, x is equal to क्या, आगे अपने पास, 5, x is equal to 5, यानि रभी present age is equal to 5 years old, यह अपना 12th का answer है, चलिए 13 number question start करते है, a rational number is such that, when you multiply by 5 upon 2, rational number को 5 upon 2 से multiply करने पर, and add 2 upon 3 to the product, यानि जो product आया है, उसको 2 upon 3 से add करने पर, you get minus 7 upon 12, अपने पास क्या आजाएगा, minus का 7 upon 12, what is the number, तो अपने लेट, rational number equal to x upon y, rational number का एक numerator, एक denominator लेना पड़ेगा, तो x upon y, तो according to question, rational number को 5 upon 2 से multiply करने, multiply by 5 upon 2, 5 upon 2 से multiply कर दिया यहां पर, और जो multiply है, इसमें क्या add कर दिया, 2 upon 3, 2 upon 3 add कर दिया, तो अपने पास क्या आजाएगा, equal to में, minus 7 upon 12 आजाएगा, तो 2 upon 3 को मैंने क्या क्या, इधर बेज दिया, यह plus का, इधर आके क्या आजाएगा, minus का, तो इसका अपनोंने LCM लिया, LCM आया, 12, इस 12 को 12 से divide किया, तो 1 आया, 1 को इससे multiply कर दिया, minus 7, तो इस 12 को 3 से divide किया, 3, 4 जा 12, 4 आया, 4 को इससे multiply किया, यह minus का sign यहां आगया, 4, 2 जा 8, तो यह दोनों सेम साइन है, minus का 7, minus का 8, यह क्या, add हो जाएगा, तो minus का 15 आपन में 12, अब अपने क्या करेंगी, यह 5 आपन में 2 है, highly multiply इंदर जाएंगे, तो क्या हो जाएगा, इनका, यह जो 2 है यह divide में 5 multiply इधर जाएगा तो 2 क्या जाएगा multiply में 5 निच जाएगा तो इधर जाने पर क्या हो जाएगा 2 upon 5 minus 15 upon 12 2 upon 5 2 से काट दे इसको 2 बन जा 2 और 2 6 जा 12 फिर इसको 5 से काटा 5 बन जा 5 5 3 जा 15 तो यह minus का sign है 3 upon 6 3 को 1 से किया 3 6 को 1 से किया 6 यानि minus का 3 upon 6 तो 3 से वापिश कार दिया 3 1s are 3 3 2s are 6 तो minus 1 upon 2 यह अपने पास rational number आ गया तो अपने पास x upon y equal to minus 1 upon 2 then rational number equal to minus 1 upon 2 यह अपने पास 13 का answer आ गया she has currency notes of denomination 100 rupees 50 rupees and 10 rupees उसके पास 100 rupees के 50 rupees के और 10 rupees के notes है the ratio of number of these notes 2 ratio 3 ratio 5 यहनि 100 rupees का ratio कितना 2 और 50 का 3 और 10 का 5 total cash with laxmi is 4 lakhs how many notes each denomination does have c does c have उसके पास कितने के note है यहनि 100 rupees के कितने note है और 50 rupees के कितने है और 10 rupees के कितने note है तो starting में स्लेशन करते है'm the ratio of number of these notes ratio to ratio 3 ratio what is 5 यहनि शंख्या का ratio दिया है अपने पास 2 ratio 3 ratio 5 तो अपने जब भी ratio होता है एक unknown number गयाब होता है तो अपनोंने आपनोंने इसमें से undennone गयाब होता है तो अपनोंने unknown number मारने पर उनकी शंख्या आजाएगा अपने पास नंबर आजेगा, 100 notes have 2x, 50 notes have 3x, 10 notes have 5x, यह संख्या आगे 100 के कितने note है 2x, 50 rupees के कितने note है 3x, और 10 rupees के कितने है 5x, उसके बाद अपने 100 rupees के currency कितनी, currency मतलब जैसे आपके पास 200 के note है अपके पास currency कितनी बने, उसको 100 से multiply करेंगे tor 200 Bupeaz बनतें, वैसे ही आपके पास 100alled拉u 받고 कितने note है, 100 Rs क 2X note है तो currency कितनी बने, रुपे कितने बने अपने बने, तो 100 Orthodox को उससे multiply किया 2X यानि 200X रूपीज अपने पास 100 note के हैं फिर उसके बास 50 की currency कितनी 50 के note कितने अपने पास 3X को 50 से multiply कि 750X रूपीज फिर उसके बाद 10 रूपीज के कितनी currency अपने पास 10 into my 5Xdefined bN 50É रूपीज तो अपने पास total currency कितनी 4LT और यह अलग-अलग currency दिये, इनका sum कर देंगे अपने, तो कितना आएगा 4 lakh, तो यह add होके कितना हो गया, 200, 150, 50, यह कितना हो गया, 400 x, यह divide में चला जाएगा 400, जो कितना हो गया, x is equal to 1000 आगया, तो x की value जो है, अपने बास unknown number के आए थी, यह आगे अपने बास 1000, तो 100 notes have, 100 notes have, यहां value put कर दे, 2 multiply कितना आगया, 1000, तो कितना आगया, 200, 2000, तो 100 के notes कितने, अपने बास 2000, और 50 notes have, 3 multiply 1000, 3000, और 10 notes have, 5 multiply 1000, 5000, यहां value रख दी मैंने यह value, और यह अपना answer आगया, 15 number questions start करते हैं अपने, I have total rupees 300 in coins, of denomination 1, 2 and 5, 1 rupees के और 2 rupees के और 5 rupees के coin है, और total मिला के कितने रुपे बनते हैं, उसके पास 300 rupees बनते हैं, the number of 2 coins is 3 times the number of 5 rupees coin, यहानि 2 rupees के coin जो है, 5 rupees के coin के 3 times है, the total number of points is 160, total coins कितने अपने पास 160 coins है, how many notes of each denomination does she have, उसके पास कितने कितने के coins है, तो सबसे पहले अपने solution में करते हैं, total coins कितने 160, फिर assume कर लेते हैं, let number of rupees 5 coins have X, क्योंकि 5 के relation का, 5 का relation किस के साथ दिया है, 2 के साथ, 2 rupees के coin के साथ, तो यह X हा गया, तो 2 rupees के coin 3 times है, तो 2 rupees के coins कितने हो जाएंगे अपने पास, number उसके 3X, फिर उसके बाद total अपने पास coins है, 160, 5 rupees के X हो गए, और 2 rupees के 3X हो गए, total 160, तो 1 rupees के कितने होंगे, यह दोनों इसमें से subtract कर दें, किसमें से total में से, तो अपने पास क्या आजाएगा, minus X, minus 3X, यह आजाएगा, minus X और minus 3X, same sign है, यह add हो जाए, minus 4X, यह 1 rupees के coin कितने हैं, अपने पास, 180, minus 4X, अब अपने total currency कितने दी हुई है, 300, तो अपने 1 rupees के coin की currency बना लेते हैं, 2 rupees, वैसे ही, अपने पास coins कितने 1 rupees के, इसको 1 से multiply किया, तो rupees कितने आगे, 1 rupees की currency आगे अपने पास, 160, minus 4, फिर 2 rupees की currency, 2 rupees के number कितने है, 3X, 3 को 2 से multiply, 3X को यह आगे अपने पास, 6X, फिर 5 rupees की currency कितनी, 5 multiply X, तो 5X rupees, तो यह total मिला के, अपने पास कितने रूपे बनते हैं, 300 rupees बनते हैं, तो यह total sum कर दिया, अपनोंने, 160, minus 4X, plus 6X, plus 5X, कितने बन जाते हैं, 3, तो अब 160 को मैंने उदर ले गया, यह plus का था, यह इदर आके minus का हो गया, और यह 5X और 6X, plus plus के sign एड हो जाएं, कितने हो गया, 11X, minus का 4X पढ़ा है, अब यह दुनों sign क्या है, अलग-अलग है, अलग-अलग sign हो, तो क्या होता, subtract, 11X में 4 गया, 7X, तो X is equal to 7, multiply में X, क्या जाएगा, 7 is a divide में, 40, अपने 7 कितना आगे, X की value, 20, X की value 20 आगे, तो X की value यहां पर रख देंगे, तो अपने पास number of coins आजेंगे, तो 5 rupees coin कितने आगे, यहां पर रखा 20, और 2 rupees coin कितने आगे, 60, फिर 1 rupees coin, इसमें value put की, 160 minus 4, इंटू में 20 कर दिया, तो 160 minus 80, यह 1 and 60 में से 80 के, तो 80, तो अपने पास यह इसका answer आगे, 16 number question स्टार्ट करते है, the organizer of an essay competition, decide that a winner in the competition gets a prize of 100, यहनि जो winners होंगे, उनको 100 rupees मिलेंगे, and participant who does not win, gets a prize, जो जीता नहीं है, जो जीता नहीं, उसे कितने rupees मिलेंगे, 25 rupees, यहनि जो जीतेगा उसे तो 100 rupees, और जो नहीं जीतेगा उसको 25 rupees, the total price money distribute is rupees 3,000, total rupees कितनी distribute हुए, 3000, find the number of winners, if the total number of participants is 63, total participants कितने है, 63, तो अपने solution में घरते हैं, total participants कितने है, 63, let assume कर लिए अपनोंने, winners equal to x, तो not winners कितने हैं, total number कितने हैं, 63, 63 में से x minus किया, तो अपने पास not winners आ गया, अब अपने पास winners को तो 100 rupees मिलते हैं, और not winners को कितने rupees मिलते हैं, 25, तो इससे को 25 से multiply कर दिया, तो total rupees अपने पास distribute कितने होगे, 3000, तो यह 100 को x से किया, 100 x 25 को 63 से किया, 1575, 1575, इससे multiply किया, minus का 25 है, equal to 3000, तो यह 1575 यह किदर चला जाएगा, इदर आ जाएगा, यह plus का, इदर आके minus का हो जाएगा, और इदर 100 में से 25, यह plus का, यह minus का लग-लग sign है, तो यह 100 में से 25 x minus हुआ, तो कितना आ गया, 75 x, तो यह 75, इसमें सी यह subtract हुआ, 1525, 1425 आ गया, 1425, तो 75 यह multiply में यह दर आके divide में हो जाएगा, तो इसको इससे divide करने पर कितना आ गया, अपने पास, 19 आ गया, तो x की value आ गया, यह x क्या था, number of winners, तो number of winners equal to 19, यह अपने पूछ अथा, कि number of winners find करना है, यह अपना answer आ गया, exercise number अपने पास 2.2 खतम हो गई है,